फेमस कॉमेडी शो तारत महता का उल्टा चश्मा इन दिनों काफी सुर्खियों में है। एक्ट्रेस जनिफर मिस्त्री के शो से बाहर होने के बाद के बाद अब शो में रीका रिपोर्टर का किरदार निभाने वाली एक्ट्रेस प्रिया आहुजा ने भी प्रोड्यूसर असित मोदी के खिलाफ आरोप लगाया है। एक इंटर्व्यू के दौरान प्रिया ने बताया कि डाइरेक्टर मालव राजदा से शादी के बाद असित मोदी और टीम का व्यवहार उनके लिए बदल गया था। इसके साथ ही प्रिया ने यह भी बताया कि शो में उनके साथ अनुचित व्यवहार किया गया और इसके साथ ही उन्हें मानिसक उत्पीडन से गुजरना पड़ा। एक इंटर्व्यू में प्रिया आहुजा ने बताया कि डाइरेक्टर मालव संगशादी के बाद शो में उनका ट्रैक खत्म हो गया था। उन्होंने कहा शो छोडने के बाद मैं अपने च्रैक के बारे में कुछ भी नहीं जानती थी। मैंने अपने च्रैक के बारे में पूछने के लिए असित मोधी को कई बार मैसेज किया लेकिन उनकी तरफ से कोई रिस्पांस नहीं मिला। मैंने सोहिल रमानी को भी मैसेज किया लेकिन कहीं से कोई जवाब नहीं आया इसके अलावा इंटर्व्यू में प्रिया आहुजा ने असित मोधी के खिलाफ गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि मालव से जब मेरा रिष्टा जुड़ा तो मुझे शो से मक्खी की तरह बाहर निकाल कर फैंक दिया गया मेकर्स ने नौ महीने तक मुझे शो पर नहीं बुलाया एक्ट्रेस ने आगे कहा मैंने अपमानित महसूस किया क्योंकि 14 साल तक शो में काम करने के बावजूर मुझे अपने ट्रैक के बारे में मेकर्स से कोई रिस्पॉंस नहीं मिला था